ग्यान्द अट्रेसर में आपका स्वागत है और हम आपको अपने या आपके सनात्म धर्म की शादियों की रस्में और उनके विज्ञानिक तर्ग के बारे बताएंगे कि साइन्टिफिकली हम सारी चीज़ों क्यों करते हैं हर चीज़ का एक साइन्टिफिक लॉजिक है जो सुनात्म धर्म में जो शादियां होती है हिंदु धर्म की शादियों में बहुत सी रस्में और रिती विवाग निभाये जाते हैं भारतिय रिती विवाग और भारतिय सुनस्कृती सुर्फ भी नहीं वर्कि विदेशों में भी काफी पसंद की जाती है पारतिय शादियों में कुछ ऐसी रस्में होती है जो सिर्फ विती यह रस्में ही नहीं है उनके वैज्ञानी कारण है और फाइदे भी है जो वरवदू के लिए जरूरी भी है अभी सबसे पहले हम सगाई के कि सबसे पहली रस्म होती है सगाई हिंदु धर्म के अनुसार सगाई वाले दिन वरवदू एक दूसरे को बाए हाथ की चौथी उमली में अनामिका में उमली पेहनाते हैं सगाई की रस्म की अमली पेहना कर सम्पन की जाती है अब यह वैज्ञानी की तर्क क्या है शरीव इस उंगली में अंगोटी पहनने पर उस नफ पर तबाव पड़ता है जिससे दिल का रक्त संचार सुचारे रूप से चलना शिरू हो जाता है और दिल जो हो मजबूत होता है तब अंगोटी पहनने वाले का दिल हमेशा दिल में रहती है उसके लिए प्यार बना देता है फिर है शर्दी पर हल्दी का लेप लगाना शादी से पहले दुला और दुला को हल्दी का लेप लगाया जाता है परंप्रा के अनुसारख शादी से पहले हल्दी लगाने पर चेहरे पर निखार आता है तता वरवदू बूरी मज़र से बच्चे लगता है वैज्यानी तर्ग क्या हम आपको बताता है हल्दी में बहुत सारे औसिदिये गुन होता है तता हल्दी एंटिसेटिक भी होता है हल्दी लगाने से तुचा संबंदी रोग, इंफेक्शन या शारीक दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाता है तता चेहरे और तच्चा पर प्राक्रितिक निखार आ जाता है हल्दी लगाने से वरवदू को शादी के समय थकान मैसूसनी होती है फिर हाथ पेरों मेहदी लगाते है शादी से पहले दुल्धा तता दुल्धन के हाथ पेरों में मेहदी लगाई जाती है प्रंपरा के अनुसार मेहदी लगाना शुब होता है मानेता के अनुसार हाथों में मेहदी का रंग जतना गहरा चड़ता है वर्द अतावदू के बीच उतना ही गहरा प्यार होता है इसलिए मेहदी को शबूर माना गया है अब इसका बैग्यानिक सर्थ समझे स्थिए लोजिक यह है कि मेहदी में एंटिसेप्टिक गुन होता है मेहदी लगाने से शरीर को ठिंडग मिलती है जिससे तनाव, सिर्दर्द और बुखार में रहत लेता है इसलिए सादी से पहले इन बेमारियों से बचाने के लिए वर्द अतावदू को मेहदी लगाए जाती है फिर अगने की ओर फेरे लेना शादी के सबसे मुख रस्म है अगने के चार ओर साथ फेरे लेना जब तक एरस्म पूरी नहीं हो जाती है तब तक शादी नहीं मानी जाती है इसलिए वर्द अतावदू अगनी के चार ओर चक्कर लगाकर साथ फेरे लेता है बेग्यानिक तरक हम आपको बताते है अगनी जलाने से नकरातमक उर्जा दूर होती है अगनी में आम, चंदन के लक्डियां, घी, चावल, समग्री यारी डाली जाती है जिनके चलने से आसपास का वातावरन शुद होता है तथा शांती का मोहल बनता है इससे हम अपस्तित लोगों के स्वास्त पर अच्छा प्रफाव पड़ता है तथा मांतिक शांती मिलती है, तथा वर्वद में सकरात्मा कुर्जा का संचार होता है फिर मांग में सिंदूर बरना हिंदू धर्म के अनुसार शादी के दिन दुल्हन की मांग में सिंदूर भरकर उसे अपनी पत्नी स्वीकार करता है इसके बाद दुल्हन हमेशा अपनी मांग में सिंदूर भरती है मांग में सिंदूर भरा होना शाय दिशुदा होने का प्रतीक है इसका वैज्ञानिक तर्ख हम आपको बताते हैं शरी विज्ञान के रुसार मांग भरने वाली जगह पर यानि माथे पर बीच वाली जगह पर माथे से लेकर सिंदूर के बीच तक दिमाग की एक बहुत महस्पूर्न तता समीदन सिल गरंती होती है जिसे ब्रमरंद्र कहते हैं अब जब इस जगह सिंदूर लगाया जाता है तो यह औसदी का कारता है जिससे दिमाग शांत रहता है शादी के बाद महिला पर ब्रहस्ती का दवाव आ जाता है जिससे उसे तनाव, चिंता, अनित्रा, सिर्दर्द यादि भीमारियां गेदी है सिंदूर में हल्दी चूना जथा पारा होता है पारा दिमाग को ठंडा रखता है इसलिए मांग में सिंदूर भरा जाता है ताकि इन बीमारियों से बचा जाते है दूसरा कारण यह भी है कि पारी के वज़ए से पत्नी के मन में सेक्स की इच्छा मनी रहती है कि इस शादी शुर्दा जिन्दगी के लिए बहुत जरूरी है और इसी वज़े से कुमारी लड़कियों दर विद्वा इस्तिरियों में अपनी मांग में सिंदों नहीं भरती है फिर हाथों में चूड़ियां पेहना भारतीय संस्रीती के अनुसार इस तिरियों का शादी के बाद चूड़ियां पेहना बहुत जरूरी है चूड़ियां सुंदरता में भी चार चांद लगा देती है मानता के अनुसार चूड़ियां पती के नाम की पहनी जाती है वेज्ञानिक तर्थ हम आपको बताते हैं, हाथों की कलाईयों में यहां और यहां, कई अक्रप्रेशर बिंदू होते हैं, चूडियों से इन बिंदू पर प्रेशर पड़ता है, जिसे ब्लड सर्कुलेशन सही रहता है, जिसे स्वास अच्छा रहता है, फिर पेरों की उगल वेज्ञानिक तर्थ हम आपको बताते हैं, पैर की दूसरी उंगली पर एक नस होती है, जो गर्भासे से होती हुए दिल तक जाती है, बिच्वा पहनने से इस नस पर दवाब बढ़ता है, जिसे गर्भासे तर्थ दिल के रक्त का संचार जो है सुचारूरूरूप से चलत है, जो प्रित्री से उर्जा गहन करके इस्तियों के सरी में प्रवाइद करती है, तो ये थी शादी की कुछ रसमे, कुछ रिती जिवाद, जिनने देखते हैं, जानते तो सब हैं, लेकिन इनके पीछे से असली मकसद बहुत कम लोग जाते हैं, और इसलिए बिना इसकी वा से वजचित रह जाते हैं, और विमारियों के चपेट में आते हैं, हमारे पुरुवच, रिशी मुनी, और आरवी, शरी विज्ञान, प्राकर्टिक चिक्तस आयादी के बारे में ज्ञान बहुत पहले हो गया था, इसलिए उन्होंने प्राकर्टिक चिक्तसी अलाग के कि पुरुच, प्राकर्टिक चिक्तस बारे में ज्यादी के लिए।